पावर ऑफ reminder, आज हम इस सब्जेक्ट पर बात करेंगे। मैं भूपेश श्रीवास्तव Mindhypnottism चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। ये जो रिमाइंडर्स रहते हैं ना दोस्तों, इसमें बड़ी पावर रहती है। अगर आप रिमाइंडर्स के रहस्य को समझ जाएं तो आप अपनी ज़िंदगी में हर वो टारगेट पा सकते हैं जो आपने डिसाइड करके रखे। देखिए, जब हम कोई एक्सरसाइज करते हैं, हमें पर्टिकुलर वेट लॉस करना है या फिर हमें कोई टारगेट गेन करना है या फिर हमें business में एक पर्टिकुलर अमाउंट कमाना है या फिर हमें कोई अपनी लाइफ में गोल सेट कर लिया हमने उसे पाना है, तो हम क्या करते हैं, शुरू शुरू में कोई ऐसा वीडियो देखते हैं, कोई ऐसी बुक पढ़ते हैं या किसी ऐसे टीचर से ऐसी बातें सुनते हैं, मोटिवेशनल ट्रेनर से, तो हम शुरू शुरू में कुछ दिनों तक बड़े जोश में रहते हैं और बहुत उत्साह से अपने काम को करते हैं। और थोड़े दिन के बाद हम क्या होता है कि जब हमें उनसे डिजायरेबल रिजल्ट नहीं मिलते तो हम होपलेस हो जाते हैं और अपने काम को करना बंद कर देते हैं। फिर हमें कोई याद दिलाए, फिर हमें कोई रिमाइंड करे कि नहीं आप कर सकते हो, आपसे हो सकता है, you can do it. और आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे कि आपसे भी ज़्यादा कमज़ोर लोगों ने अपनी ज़िंदगी में अपने मुकाम को हासिल कर लिया, तो आपको फिर याद आ जाती है, आप फिर दुगने जोश से अपने काम में जुट जाते हो। यानी कि आपको रिमाइंडर्स चाहिए, आपको कोई रिमाइंड कराने वाला होना चाहिए हमेशा कि तुम ये कर सकते हो, तुम ये कर सकते हो, you can do it, you can do it, you can do it. कोई आपको रिमाइंड कराता रहे, तब फिर आप उस काम को बेहतरीन ढंग से कर ले जाओगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है। लोग मुझसे बहुत दूर दूर से फ़ोन पर बात करते हैं, मिलने आते हैं, उनसे सीखते हैं और फिर उन्हें ज़िंदगी में बड़ी कामयाबी मिलने लगती है। मैं क्या करता हूँ, मैं उन्हें मोटिवेट करता हूँ, मैं उन्हें उनकी क्षमताओं की याद दिलाता हूँ कि you can do this, तुम ये कर सकते हो, आपके अंदर ये पावर है। मैं उन्हें याद दिलाता हूँ और कुछ नहीं करता हूँ, और वो खुद ही बड़े जोश से अपने काम को शुरू करते हैं और फिर वो अपने टारगेट्स को पा लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, ये चीज़ उन्हें रिमाइंड कराता रहता हूँ। अब हमेशा हर जगह तो कोई आपको रिमाइंड कराता नहीं रहेगा, तो इसका सबसे अच्छा तरीका ये है, देखिए हम अपने बच्चों को बेहतरीन एजुकेशन के लिए, अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए कोचिंग सेंटर्स में भेजते हैं, तो वह क्या करते हैं, कोच होते हैं, लाइफ कोच भी हुआ करते हैं जो आपके टारगेट्स को आपको अचीव कराते हैं। वेट गेन, वेट लॉस, ऐसे बहुत सारे टारगेट्स हैं, वो आपको अचीव करने में आपकी बड़ी हेल्प करते हैं। तो वो क्या करते हैं, reminder देते हैं आपको बार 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 कि you can do it, you can do it, you have to do it, you have to do it. वो आपको फोर्स करते हैं। आप रिमाइंडर्स के लिए उनको पेमेंट करते हो, पैसे देते हो ढेर सारे, और वो आपको रिमाइंड कराते हैं, रिमाइंड कराते हैं और वो आपसे करवा ही लेते हैं। उन्हें पता है कि आप कर सकते हो। कोच को बहुत अच्छी तरह से पता होता है कि आप कर सकते हो, आपको भी पता है कि आप कर सकते हो, लेकिन आपको क्या है, पीछे एक आदमी ऐसा चाहिए जो डंडा लेकर आपके पीछे भागता रहे। कुछ टेम्पो ऐसे देखोगे ना अपने, धक्का स्टार्ट टेम्पो होते हैं, उन्हें धक्का दो तो घुर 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 करके वो स्टार्ट हो जाते हैं और फिर वो अपनी रफ्तार पकड़ लेते हैं।
तो कब तक बने रहोगे आप धक्का स्टार टेम्पो? कब तक आप दूसरों के ऊपर डिपेंड रहोगे? कब तक रिमाइंडर्स देने वालों को तलाशते रहोगे? आप खुद ही अपने आप को reminder दो। मैं भी ऐसे ही करता हूँ। जब मैं कोई टारगेट सेट करता हूँ तो मैं क्या करता हूँ, उससे रिलेटेड सबसे पहले ढेर सारी बुक्स पढ़ता हूँ, वैसे वीडियोस देखता हूँ, वैसे लोगों से मिलता हूँ, और फिर क्या करता हूँ, जैसे ही मैं डीएक्टिवेट या डीमोटिवेट होने लगा, जैसे ही मैं अपने काम से डिसकंटिन्यू होने लगा, तो मुझे मालूम है मैं फिर रिमाइंडर्स करता हूँ, फिर मैं वैसे वीडियोस देखूंगा, वैसी बुक्स पढ़ूंगा, फिर मैं वैसे लोगों से बातें करूंगा। तो अब मुझे ये सारे secret पता हो गए, तो अब मैं कभी भी डीमोटिवेट नहीं होता, डीएक्टिवेट नहीं होता। तो जब भी आप किसी भी काम को शुरू करो तो उसको तब तक करो आप जब तक उसे खत्म नहीं कर देते। देखिए, आप अपने टारगेट्स को तभी पा पाएंगे जब तक आप अपने आप को शुरू से लेकर एंड तक किसी भी काम को आप पूरा नहीं करते। हम क्या करते हैं, कामों को शुरू तो बड़े जोश से करते हैं और फिर क्या करते हैं, बीच में ही उसे बंद कर देते हैं। नहीं, आप अपने काम को आखिर तक कीजिए, तब तक कीजिए जब तक वो खत्म नहीं हो जाते, तभी तो आप उससे कुछ गेन कर पाओगे। तो आपको क्या करना है, अपने आप को बार बार reminder देना है। जैसे आप डीमोटिवेट होने लगो, आपको कोई एग्जाम क्वालिफाई करना है स्टूडेंट्स को, तो क्या करते हैं, डीमोटिवेट हो जाते हैं। एक एग्जाम में अच्छे मार्क्स आए, दूसरे एग्जाम में थोड़े कम मार्क्स आए या टेस्ट में कम मार्क्स आए, तो वो डीमोटिवेट हो गए, फिर वो डीएक्टिवेट होने लगते हैं। ऐसे ही हमारा भी, सभी लोगों का ऐसे ही, वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। और हमारे समाज में कोई किसी को मोटिवेट करता ही नहीं, ज़्यादातर लोग डीमोटिवेट करते हैं। अरे तुमसे नहीं होगा, तुम्हारी किस्मत खराब है, हर एक के बस की थोड़ी बात है अमीर बनना, सब थोड़ी बुलंदियों को चूम पाते हैं, ऐसी बहुत सारी बातें। और हम भी मान लेते हैं हाँ बात बराबर है, सब लोग थोड़ी किस्मत वाले हो सकते हैं, और जो बदकिस्मत लोग हैं उनमें हम शामिल कर लेते हैं अपने आप को, ये हम खुद ही करते हैं। तो आप ऐसा मत करो, आप अपनी किस्मत को बदल सकते हो। कैसे बदल सकते हो? रिमाइंडर्स देकर। जब भी आप डीमोटिवेट होने लगो ना, किसी काम को शुरू किया है, तो आप क्या करो, मोटिवेशनल वीडियो देखने लगो उस काम से रिलेटेड, मोटिवेशनल बुक्स पढ़ने लगो उस काम से रिलेटेड, वैसे लोगों की बातें आप सुनने लगो, वैसे लोगों से मिलने लगो आप जो आपको मोटिवेट करे उस डायरेक्शन में। तो आप क्या करोगे, आगे बढ़ते ही चले जाओगे, बढ़ते ही चले जाओगे, बढ़ते ही चले जाओगे। तो आपको क्या करना है, रिमाइंडर्स की तरफ ध्यान देना है, अपने मन को बार बार रिमाइंड करवाना है। खुद ही खुद को रास्ता दिखाना सीखो, खुद ही खुद के गुरु बनना सीखो, खुद ही खुद का दिया जलाओ। भगवान बुद्ध ने कहा है ना, अप दीपो भव, स्वयं के दिए खुद बनो, स्वयं के जीवन में खुद ही रोशनी बिखेरो। और आप ये काम कर सकते हो, मुझे बहुत अच्छी तरह से पता है, और मेरा वादा है और मेरा दावा भी है, अगर आप मेरे वीडियो रोज देखते रहो जब मैं जब भी किसी को सिखाता हूँ तो मैं उसको बोलता हूँ, मेरे दो वीडियो सवेरे, दो वीडियो दोपहर और दो वीडियो शाम को देखो। जब आप तीन बार मेरे वीडियो देखोगे दिन में, जैसे किसी दवा की तरह, तो फिर देखना, फिर वो सब चीज़ें होने लगी जो आप चाहते हो, और लगातार आप इन्हें देखते रहो। और अगर मेरे वीडियो, मेरे ऑडियो आपको अच्छे लगते हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। अच्छी बातों को शेयर करना और भी अच्छी बात है। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। ऐसी बहुत सारी कीमती बातें आपके साथ शेयर जरूर करते रहूँगा। इतने प्यार से सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका।